जय हिंद दोस्तों, welcome to Today Exam Classes. दोस्तों इस वीडियो में हम रीट भर्ती परीक्षा और VDO mains के एग्जाम में पिछले वर्षों के एग्जाम में सबसे ज़्यादा बार रिपीट होने वाले मोस्ट इंपोर्टेंट राजस्थान के क्वेश्चन आंसर याद करने वाले हैं, जो आपके रीट और VDO mains के एग्जाम के नए पैटर्न पर भी शामिल हैं। अगर दोस्तों आप भी रीट भर्ती परीक्षा और VDO mains 2022 की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीट होने वाले राजस्थान के क्वेश्चन आंसर को जरूर याद करें, क्योंकि दोस्तों ये सभी क्वेश्चन हैं जो आपके रीट और VDO mains के एग्जाम के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं, इसलिए इन सभी क्वेश्चनों को आप जरूर याद करें। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन।
पहला क्वेश्चन है, राजस्थान संघ का निर्माण 25 मार्च 1948 को हुआ, इसमें राज प्रमुख किसे बनाया गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी राजस्थान संघ का निर्माण जो 25 मार्च 1948 को हुआ था, उस समय राज प्रमुख हैं जो कोटा के महाराव भीम सिंह को बनाया था, जबकि प्रधानमंत्री हैं जो गोकुल लाल आसवा को बनाया गया था। नेक्स्ट अगला दूसरा क्वेश्चन है, 11वीं सदी का प्रसिद्ध सास बहू का मंदिर कहाँ स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी उदयपुर के नागदा गांव है जहां पर सास बहू का मंदिर बना हुआ है। कहां पर? उदयपुर के नाग नागदा गांव में। नेक्स्ट अगला तीसरा क्वेश्चन है, ग्रासिया जनजाति द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी ग्रासिया जनजाति द्वारा किया जाने वाला नृत्य है जो वालर नृत्य है। और राजस्थान में ग्रासिया जनजाति हैं जो एक आदिवासियों की जनजाति हैं और ग्रासियों की राजस्थान में जनसंख्या की दृष्टि से तीसरा स्थान है, जिसका वालरा है वो एक लोक नृत्य है। किनका? ग्रासिया जनजाति का। नेक्स्ट अगला चौथा क्वेश्चन है, सवाई माधोपुर में चौथ का बरवाड़ा किस खनिज के लिए जाना जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी सवाई सवाई माधोपुर में जो चौथ का बरवाड़ा है जो सीसा जस्ता की खान के लिए जाना जाता है। अगला नेक्स्ट पांचवा क्वेश्चन है, राजस्थान का प्रसिद्ध औद्योगिक शहर कोटा किस नदी के तट पर स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी राजस्थान का प्रसिद्ध औद्योगिक शहर कोटा है वो चंबल नदी के तट पर स्थित है। और चंबल नदी की कुल लंबाई है वो 1051 किलोमीटर है, जबकि राजस्थान में इसकी कुल लंबाई है जो 252 किलोमीटर है। किस नदी की? चंबल नदी की। और कोटा शहर है वो किस नदी पर स्थित है? चंबल नदी के तट के ऊपर। नेक्स्ट अगला छठा क्वेश्चन है, राजस्थान में कपास का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी राजस्थान में हनुमानगढ़ जिले में सबसे अधिक कपास का उत्पादन होता है। हनुमानगढ़ के अलावा गंगानगर जिले में भी कपास का सर्वाधिक उत्पादन होता है।
अगला सातवां क्वेश्चन है, पीतल और डिंगल भाषा में लिखे गए ग्रंथ कौन से हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी बैली किशन रुक्मणी री हैं जो पीतल और डिंगल भाषा में लिखे गए ग्रंथ हैं। जो किसने लिखा था? पृथ्वीराज राठौड़ ने, जो एक अकबर सम्राट के दरबारी कवि थे, जिन्होंने डिंगल भाषा में बैली कृष्ण रुक्मणी नामक रचना लिखी थी। अगला आठवां क्वेश्चन है, राजस्थान में भेड़ ऊन शिक्षण संस्थान कहाँ है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी राजस्थान में जयपुर जिले में भेड़ ऊन शिक्षण संस्थान स्थित है। नेक्स्ट अगला नौवां क्वेश्चन है, चूरू में ताल सापर क्यों प्रसिद्ध हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी चूरू में जो ताल सापर हैं जो काले हिरणों के अभ्यारण्य के लिए प्रसिद्ध हैं। अगला नेक्स्ट दसवां क्वेश्चन है, किस विश्वविद्यालय का नाम पूर्व राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन के नाम पर रखने का निर्णय लिया गया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी जोधपुर में स्थित राष्ट्रीय आयुर्वेदिक विश्वविद्यालय है, जिनका नाम पूर्व राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन के नाम पर रखने का निर्णय लिया गया है। किस विश्वविद्यालय का? राष्ट्रीय आयुर्वेदिक विश्वविद्यालय जो राजस्थान के जोधपुर जिले में स्थित है। अगला ग्यारहवां क्वेश्चन है, मौसम के आधार पर राजस्थान की फसलों को कितने भागों में विभक्त किया जा सकता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी सी यानी मौसम के आधार पर राजस्थान की फसलों को तीन भागों में विभक्त किया जाता है। पहला खरीफ की फसलें, रबी की फसलें और जायद फसलें। अगला बारहवां क्वेश्चन है, निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ अवस्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी सलेमाबाद अजमेर में निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ अवस्थित है। कहाँ पर? सलेमाबाद अजमेर जिले में। तेरहवां क्वेश्चन है अगला, किस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि उसके निर्माण के निर्माण में पानी के स्थान पर घी का इस्तेमाल किया गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी भांडासा जैन मंदिर जो बीकानेर जिले में स्थित है, उस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि इस मंदिर का निर्माण पानी के स्थान पर घी का इस्तेमाल किया गया है। किस मंदिर? भांडासा जैन मंदिर जो बीकानेर जिले में स्थित है। नेक्स्ट अगला चौदह क्वेश्चन है, रेगिस्तान का जल महल किसे कहा जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी बटाड़ू का कुआं बाड़मेर जिले में स्थित है, जिसको राजस्थान का जल महल कहा जाता है। किस कुएं को? बटाड़ू का कुआं जो बाड़मेर जिले में स्थित है। नेक्स्ट अगला पंद्रहवां क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य अभिलेखागार कहाँ स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी राजस्थान राज्य का जो अभिलेखागार है जो बीकानेर जिले में स्थित है।
नेक्स्ट अगला सोलहवां क्वेश्चन है, बाण बाण गंगा नदी के जल को रोककर निम्न में से कौन सा बांध बनाया गया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी बाण गंगा नदी के पानी को रोककर रामगढ़ बांध को बनाया गया है। और रामगढ़ बांध है जो जयपुर जिले में बनाया गया बांध है, जो बाण गंगा की नदी को पानी को रोककर इस बांध को बनाया गया था। और रामगढ़ है जो पहले एक झील थी जिसको अब बांध के रूप में परिवर्तन कर दिया है। नेक्स्ट अगला सत्रहवां क्वेश्चन है, सोम कमला अम्बा सिंचाई परियोजना निम्न में से किस जिले में है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी सोम कमला अम्बा एक जल सिंचाई परियोजना है जो डूंगरपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट अगला अठारहवां क्वेश्चन है, राजस्थान में हरित क्रांति का संबंध किससे है? तो दोस्तों इस सवाल का जवाब है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। नहीं, हरित क्रांति का संबंध राजस्थान में किससे है? गेहूं उत्पादन से, खाद्य प्रशासन से, दुग्ध उत्पादन से या सीमेंट उत्पादन से? चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। अगला नेक्स्ट उन्नीसवां क्वेश्चन है, पाकिस्तान से आने वाली थार एक्सप्रेस ट्रेन का राजस्थान में प्रथम स्टेशन कहाँ पर है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी मुनाबाव पाकिस्तान से आने वाली थार मरुस्थल एक्सप्रेस का राजस्थान में प्रथम स्टेशन है। कहाँ पर? मुनाबाव में। नेक्स्ट अगला बीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी राजस्थान में परंपरागत जल संरक्षण विधि नहीं है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी राजस्थान में परंपरागत संरक्षण है जो नाली की विधि है जो नहीं है।
इक्कीसवां क्वेश्चन है, करणी माता के मंदिर में सफेद चूहे किस नाम से जाना जाते हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी करणी माता के मंदिर में जो सफेद चूहे होते हैं जिनको काबा के नाम से जाना जाता है। और करणी माता का मंदिर बीकानेर के देशनोक में स्थित है, जो सफेद चूहों के लिए प्रसिद्ध मंदिर भी माना जाता है। अगला नेक्स्ट बाईसवां क्वेश्चन है, लोक देवता बाबा रामदेव जी के अनुयायी किस पंथ के अंतर्गत आते हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी लोक देवता बाबा रामदेव जी के जो अनुयायी होते हैं यानी शिष्य होते हैं वो कामड़िया पंथ के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट अगला तेईसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में सातुड़ी तीज का पर्व कब मनाया जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी राजस्थान में जो सातुड़ी तीज का पर्व है वो भाद्रपद कृष्णा तृतीया को मनाया जाता है। नेक्स्ट अगला चौबीसवां क्वेश्चन है, हिंदू पंचांग के अनुसार छोटी तीज का त्योहार किस माह में मनाया जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी हिंदू पंचांग के अनुसार छोटी तीज का त्योहार है वो श्रावण माह के तृतीया को मनाया जाता है। अगला नेक्स्ट पच्चीसवां क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों इस सवाल का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। ऑप्शन है 10 मार्च, 25 जनवरी, 20 अप्रैल या 30 अगस्त। इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है जिस दिन राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है, वो आप कमेंट में लिखकर जरूर।